हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back है Marvel contestchampion का BATTLEGROUND का एपिसोड। जल्दी से शुरू करते हैं एंड PLATINUM2 पे आ चुका हूँ यहाँ पे मैं, और PLATINUM2 पे आते ही मैं हारने शुरू हो गया हूँ। मतलब अभी तक मैं तीन मैच हार चुका हूँ। PLATINUM1 पे जाना, PLATINUM2 को कंप्लीट करना है, तीन मैच जीतने हैं और फिर PLATINUM1 पे जाना है। एंड अभी तक तीन मैच हार चुका हूँ मैं यहाँ पे लगातार, बाकी उससे पहले जीत रहा था मैं बहुत सारे मैच। एंड स्टार्ट करते हैं। मैं मैच हारता भी हूँ यार, इतना भी प्रो नहीं हूँ कि जीतते ही रहूँगा। टोकन का मैच शुरू करने वाला हूँ, जल्दी शुरू करते हैं। Let's see, देखते हैं आज हम जीत, अभी हम जीतते हैं या नहीं जीतते हैं। आ, लेकिन हाँ, चाहे हारे या जीते, लेकिन मज़ा बहुत आता है BATTLEGROUND को खेलने में, क्योंकि यार इसमें क्यूरियोसिटी बनती रहती है। अगर एक राउंड आप हार जाओगे, दूसरा राउंड अगर जीत जाते हो तो तीसरे राउंड पे जाता है मैच, और तीसरे राउंड में फिर बंदा थोड़ा नर्वस भी हो जाता है, हाथ भी कप शिवरिंग करने लगते हैं, और भाई फिर खेलना भी अच्छा होता है, बहुत कुछ होता है। इस बार हमारा मैच है पैरागॉन के साथ में, सी सी फोर नाइन फोर के साथ मैच है। Let's see, देखते हैं क्या करते हैं। आ, सबसे पहले तो मैं सोच रहा हूँ अपोकलिप्स ही बैन करने वाला हूँ मैं इसका। इसके बाद डिफेंडर अच्छे हैं यार, सारे डिफेंडर ही अच्छे हैं भाई। सोरान से डर लगता है मुझे, मोजो से भी डर लग रहा है, ग्रूट भी है इसके बाद, किंग ग्रूट जो कि टाइम लेगा। सेस्कॉच तो मेरे करना काउंटर नहीं है सेस्कॉच का मेरे पास। मैन इसके बाद डिफेंडर ही डिफेंडर है भाई, मैं क्या बैन करूँ इसका। डूम डूम ही बैन करने वाला हूँ, क्योंकि नल को मैं मेरे को मारना आता है, नल कोई चिंता की बात नहीं है, नल हम मार सकते हैं आराम से। हाँ बैन कर दिया मैंने, उसने भी मेरे तीन तगड़े डिफेंडर बैन किए हैं। सबसे पहले तो हल्क बस्टर ही लेने वाला हूँ मैं, क्योंकि ये अटैकर अच्छा है, आ, अच्छे खासा मैं इसमें ले सकता हूँ, मतलब मार सकता हूँ किसी को भी, किंग पिन को भी मार लेता हूँ मैं से। ये मुझे लगता है ये हरकुलिस ले रहा है। ओके, सोरॉन नहीं लिया इसने, सोरॉन से डर लगता था भाई, सोरॉन ही लिया। odin डेफिनेटली लेने वाला हूँ, क्योंकि पावर गेन काफ़ी ज़्यादा होगा, अगर जितने ज़्यादा बफ्स आएंगे उतने जल्दी पावर गेन। ह्यूमन टॉर्च लिया। मैन थिंग प्लीज़ मत लेना, मैन थिंग से डर लगता है मुझे। टोड भी मत लेना, टोड का कोई काउंटर नहीं है मेरे पास। uh, इसने लिया है archangel and Nick Fury ले रहा है ये। ओके, ओ निक फ्यूरी इसका सिक्स स्टार में है भाई। Okay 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 okay, Nick Fury के लिए काउंटर आ गया बिशप एंड ओमेगा सेंटिनल है, अटैकर प्लस डिफेंडर। अगर डिफेंडर नहीं रहे तो डिफेंडर डिफेंस में डाल देंगे, अगर अटैकर नहीं रहा तो अटैकर अटैक में डाल देंगे इसको। एंड हाँ, यही दो चैंपियंस मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे नहीं लगता दूसरा कोई चैंपियन काम करेगा। ओके, बिशप निक फ्यूरी के लिए लेके आया हूँ। ओके, इसने लिया है यहाँ पे गार्डियन। गार्डियन किस काम में लिया है इसने? बिशप को तो मैं अटैकर में यूज़ करने वाला हूँ यार। चलो कोई नहीं, ये भी हम साइकोलॉजी है। बंदा बंदे को लग रहा है मैं बिशप को उसमें डालूंगा डिफेंस में, और मैग्नेटो ले रहा है ये। ओके, ओमेगा सेंटिनल के सामने मैग्नेटो कुछ नहीं कर पाएगा।
ओके, मेरे पास स्मोक मैं मोल मैन को लेने वाला हूँ डेफिनेटली अब मैं सोच रहा हूँ हरकुलिस को लूँ या मैं लूँ हाइपीरियन को। हरकुलिस को लेते हैं। हाइपीरियन हाँ हरकुलिस को लेता हूँ ओमेगा सेंटिनल की जगह पे मारूँगा उसको अगर ओमेगा सेंटिनल आ गया तो। हाँ यही दो डेफिनेटली एक चैंपियन अभी और सेलेक्ट कर सकता है सामने वाला। अरे भाई क्या पत्ते गिर गए भाई उसके उसके पत्ते सही गिर रहे हैं यार। मेरे को मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ अटैकर ले रहा हूँ। वो बंदा डिफेंस पे डिफेंस डाल रहा है यार पत्ते से ही गिर रहे हैं बंदे के। देख लो मेरे पास ना इसका पत्थर ये थिंक ओके स्कॉर्पियन लिया भाई। मुझे लगा था सौरॉन लेने वाला है। स्कॉर्पियन के लिए मैंने मोलमैन लिया है ना मोलमैन आराम से मार देगा उसको। पहले हमें डिफेंस चूज़ करना है। ओमेगा सेंटिनल को डाल दूँ क्या? लेट्स सी मोलमैन भी डाल मोलमैन को मैंने रखा है स्कॉर्पियन के लिए ओमेगा सेंटिनल ही डाल रहा हूँ मैं। और कोई ऑप्शन में था नहीं अभी मेरे लिए। लेट्स सी देखते हैं क्या डाल रहे हैं। ओके निक फ्यूरी डाल रहा है, मुझे बिशप लेके जाना पड़ेगा। डेफिनेटली बिशप ही लेके जाना पड़ेगा मुझे, क्योंकि यही मार सकता है इसको। एंड और देखते हैं ये किसको हरकुलिस लाएगा। ओके गार्डियन लाया इसने। ओके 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 गार्डियन लाया इसने। मुश्किल होगा इसके लिए, लेकिन लेट्स सी देखते हैं। वैसे मुश्किल हमारे लिए भी है। निक फ्यूरी की यार सेकंड लाइफ जो है ना, यार ये बड़ा टाइम टाइम बंदे को मारना आसान है, लेकिन बंदे का ना जो सेकंड लाइफ आता है ना, उसमें थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। रिच का ट्रीचर पे लगा हुआ है। अरे यार ठीक है, देख लेते हैं। फोर हिट का कॉम्बो यहाँ पे इस्तेमाल करना होगा मतलब चार हिट के बाद में ब्लॉक पकड़ना होगा ताकि ये स्पेशल वन ना छोड़े अपना। बार बार स्पेशल टू में पुश करूँगा इसको मैं। एंड यहाँ पे पहले तो पूरा कॉम्बो देना है। अब मैं यहाँ पे फोर हिट का कॉम्बो देने वाला हूँ। फोर हिट का कॉम्बो देने के बाद में जल्दी से ब्लॉक पकड़ लो ताकि सामने वाला स्पेशल यूज़ ही ना करे। तो सामने वाला अगर फोर हिट का कॉम्बो देते हो तो बार बार वो हैवी स्पैम करेगा अगर आप सही सही कॉम्बो यूज़ करोगे। स्पेशल टू पे पुश कर दिया इसको मैंने। अब वेट करते हैं ये स्पेशल टू का वेट होने का। साला एक तो सिक्स स्टार में है यार निक फ्यूरी और ऊपर से अवेकन भी है। हद है भाई। एनीवे कोई नहीं, हम यहाँ पे स्पेशल टू फेंक रहे हैं। चलो इंसरनेट मिल रहा है। इंसरनेट का डैमेज नाइन हंड्रेड है। बढ़िया, यहाँ पे फोर हिट का कॉम्बो अगेन मैं दे रहा हूँ। यहाँ मैंने ब्लॉक पकड़ लिया है। एंड यार इसकी सेकंड लाइफ पे ना थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। मतलब टाइम ले रहा है ना यार, देखो मेरा टाइम कितना जा रहा है। मैंने इसको फोर्टी फोर्टी परसेंट मार दिया है एक मिनट के अंदर। टाइम की वजह से ना थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। एनीवे मैं इसका स्पेशल टू पहले वेट करता हूँ। हमारा स्पेशल थ्री बन चुका है। ओके मेरे पास बफ था ना प्रिसीशन बफ की वजह से रिचगट रिचर की वजह से यहाँ पे हमारा पावर गेन हुआ। स्पेशल थ्री मारते हैं, ये थर्टी नाइन परसेंट पे है। लेट्स सी देखते हैं कितना बचेगा। ओके ये बचा फोर्टीन परसेंट ठीक है, कोई नहीं। एनर्जी वन वल्नरेबिलिटी आ गई होगी ना इसको हाँ। तो अब हम यहाँ पे फोर हिट का कॉम्बो अगेन मुझे देना पड़ेगा। फाइव हिट का कॉम्बो दे रहा हूँ मैं यहाँ पे। And four percent second life इसकी एक्टिवेट कर ही देते हैं, है ना? सेकंड लाइफ एक्टिवेट कर देते हैं, उसके बाद में स्पेशल फेंकेगा सीधे ओके यहाँ पे ट्वेंटी अरे भाई, ओ, ये क्या हुआ?
अबे यार मैं भूल गया भाई रिच कैट रिचर वाला यार, सीन ही भूल गया। मेरी हंड्रेड परसेंट हेल्थ थी भाई, कितना सही खेल रहा था मैं यार। रिच कैट रिचर की वजह से सेकंड लाइफ में इससे फ्यूरी मिली और उसकी वजह से इसका पावर गेन हुआ। और भाई वो देखो सामने वाला क्या नूबड़ा था यार, छः परसेंट बचा है बंदा और के ओ कर दिया इसे मेरा। अरे यार मेरे पास हंड्रेड परसेंट हेल्थ थी यार, बट एनीवे मैं फिर भी नहीं इसको मार पाता ना, क्योंकि मैं पूरा मार ही नहीं पड़ता, मार ही नहीं पाता। बीस सेकंड थे मेरे पास टोटल। चलो पहला पहला राउंड ही जीत गया बंदा, लेकिन यार कितना सही खेला था हमने पूरा, मतलब छोटी सी गलती यार हो गई। चलो दूसरा डिफेंडर देखते हैं, लेट्स सी देखते हैं। हरकुलिस लगाया है इसने, ओके भाई तेरे पास इतने स्कॉर्पियन है, ओमेगा सेंटिनल है, तू क्या हरकुलिस लगा रहा है? कोई नहीं, हमें क्या है, हम क्या लगाए यहाँ पे? मोलमैन, odin, मैं भी हरकुलिस लगा दूं क्या? मेरा सिक्स स्टार का है साले, मेरे मेरे पास ज़्यादा हेल्थ है तेरे से, फाइव स्टार से। इसको लगता है टाइम वेस्ट होगा। रुको तुम्हारी तो ऐसी की तैसी, मैं सिक्स स्टार का लाता हूँ, ठहर। ओके स्कॉर्पियन लाया है, स्कॉर्पियन से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा मुझे भाई। आ, ये ये वाला राउंड जीतने के बहुत चांसेस है मेरे पास, बस मुझे सही सा मैं odin रखता हूँ, क्योंकि odin के दो फायदे हैं यार, एक तो डैमेज भी देगा, दूसरा पावर गेन काफ़ी जल्दी होगा, क्योंकि बफ मेरे पास ज़्यादा होंगे तो हम यहाँ पे बहुत जल्दी पावर गेन कर सकते हैं। और स्पेशल थ्री जब मारूंगा उसकी इमॉर्टलिटी भी एक्टिव नहीं होगी, तो ये प्लान सही है। ये वाला राउंड जीतने के बहुत चांसेस है हमारे। लेट्स सी देखते हैं क्या होता है। तीनों तीनों मैं ओके दो एक्टिवेट कर चुका हूँ प्री फाइट। लेट्स सी देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। और इसकी हेल्थ भी ज़्यादा नहीं है, कम है इसकी हेल्थ। मेरा सिक्स स्टार रैंक फोर है भाई, हेल्थ बहुत ज़्यादा है उसकी। लेट्स सी देखते हैं क्या होता है। पहले तो हैवी फैको, एनर्जाइज बफ, जितने ज़्यादा बफ उतना जल्दी पावर गेन होगा हमारा। अरे भाई अबे हाँ यार, एक तो मैं भूल ही गया, ये साला स्टन अमीन भी तो है। अरे यार ये चीज़ तो मैं भूल ही गया। ठीक है यहाँ पे दिया एनर्जाइज बफ आ चुका है, स्पेशल थ्री मेरा एक्टिवेट हो चुका है। आ, रुको रुको, रेसिस्ट कर दिया मैंने यहाँ पे। ठीक है ओके, इन्फ्यूरेट की वजह से मैं यहाँ पे हील भी हो रहा हूँ। विल पावर की बहुत सही काम कर गई। स्पेशल थ्री एक्टिवेट कर दिया मैंने, 85% पे है। लेट्स सी कितना बचेगा। ओके ये बचा 68%। ओके ठीक है, not good not bad also. ठीक है देखते हैं अभी क्या होता है। ओके इसको एक फीट्स है, अब यहाँ पे ये स्टन हो सकता है, तो हम इसको स्टन कर सकते हैं यहाँ पे। एंड ये दिया स्पेशल वन ताकि बफ मेरे पे आए, ब्लॉक प्रेफरेंस और ट्रू एक्यूरेसी का बफ आया, ट्रू स्ट्राइक का। जितना ज़्यादा बफ उतनी जल्दी पावर गेन होगा हमारा। यहाँ पे इंटरसेप्ट किया हमने, स्पेशल टू स्पेशल थ्री मारने वाला हूँ मैं, क्योंकि मुझे पता ही अब मर जाएगा सीधे।
ये दिया हमने एनर्जाइज नहीं एनर्जाइज आया नहीं मुझे ना? हाँ। एंड ये दिया मैंने special three and I think ये मरने वाला है। मेरी हेल्थ कितनी है? 96 परसेंट पे हूँ मैं। I hope कि सामने वाले ने अच्छा नहीं खेला हो। ये राउंड हम ही जीते हो, क्योंकि राउंड थ्री पे जाना है अब मुझे। एंड ओके ओके उसने अभी तक ये फाइट कंप्लीट नहीं किया इसका मतलब मैं ही जीतने वाला हूँ, ये मुझे पता है। अब ये क्या लगा सकता है डिफेंस में? ये ओमेगा सेंटिनल लगा सकता है या तो ये मैग्नेटो लगा सकता है, क्योंकि आर्क एंजल डिफेंडर नहीं है। ओमेगा सेंटिनल अगर इसने लगाया तो मैं यहाँ पे मोलमैन ले जाऊँगा। नहीं, मैं मोलमैन नहीं, मैं हल्क बस्टर ले जाऊँगा। अगर मैग्नेटो इसने लगाया तो मैं मोलमैन ले जाऊँगा, या तो मैं ह्यूमन टॉर्च ले जाऊँगा। अब मुझे डिफेंस में क्या रखना है? यार मेरे पास एक ही, अरे मुझे ही रखना होगा, अभी तो मुझे रखना है ना डिफेंस में। मेरे पास एक ही ऑप्शन है मोलमैन रखने का, और कोई ऑप्शन ही नहीं है। मोलमैन अगर मैंने डिफेंस में रखा तो ये आर्क एंजल आएगा और ये मार देगा उसको, आराम से मार देगा यार। बस एक ही चीज़ होप कर सकता हूँ कि मोल मैन जल्दी से जल्दी प्यूरिफाई करे अपने आप को। अगर मुझे डिफेंस रखना पड़ा ना, प्रॉब्लम हो जाएगी। यार ये चीज़ भी प्रॉब्लम है। अगर देखा, अगर वो सबसे पहले रखता ना डिफेंस तो मेरे पास बहुत अच्छा चांस था मैं किसको रखूँ। अब साले के पास चांस ही चांस है। रख दिया ओमेगा सेंटिनल इसने। यहाँ पे हम हल्क बस्टर, मेरे पास ऑप्शन ही नहीं है, मैं हल्क बस्टर को यूज़ कर सकता हूँ। वो वो डेफिनेटली आर्केंजल को यूज़ करने वाला है यार, क्योंकि मुझे पता है और कोई मैग्नेटस तो मार नहीं पाता वो, आर्केंजल ही यूज़ करना है उसको। अब I hope कि वो जल्दी से जल्दी प्यूरिफाई कर रहे। ओके ओमेगा सेंटिनल ये राउंड जीतने के चांस है, क्योंकि यहाँ पे हेल्थ बहुत कम है ओमेगा सेंटिनल की, और हमें आर्मर ब्रेक करना होगा। हमें यहाँ पे सेम तरीके का कॉम्बो यूज़ नहीं करना है, क्योंकि जैसे ही हम सेम तरीके के कॉम्बो यूज़ करेंगे इससे आर्मर अप होने लगेगा और ये ऑटो ब्लॉक करना शुरू कर देगी। तो हमें हैवी, मीडियम, लाइट, मीडियम ऐसा कॉम्बो यूज़ करना है। शॉक दे दिया ऐसे हमने यहाँ पे, एंड मीडियम लाइट मीडियम, बढ़िया। ओके यहाँ पे हैवी एक और, एंड ये एक और हैवी। देखो जैसे मैंने सेम टाइप का कॉम्बो यूज़ किया, इसे आर्मर अप आया। ओके 97% हेल्थ है यहाँ पे, मेरे को कम से कम हेल्थ ले खान अपनी गंवानी है और जल्दी से जल्दी से मारना भी है। 54% पे पहुँचा दिया इसे हमने। ओके स्पेशल थ्री मेरा एक्टिवेट होने वाला है, एंड हाँ मैं स्पेशल थ्री फेंक रहा हूँ इसे। फिफ्टी वन परसेंट पे है। लेट्स सी कितना बचेगी ये। फिफ्टी वन पे था ना, थर्टी थ्री पे बच गई। ओके मैं अनब्लॉकेबल हूँ यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे कॉम्बो यूज़ कर सकता हूँ अपना। ओके एंड ये दिया हैवी हमने, ये हैवी दिया। ओके हमने काफ़ी जल्दी फाइट कंप्लीट कर दी। आई होप कि अबे बेटे उसने तो बहुत जल्दी मार दिया भाई, थर्टी थ्री सेकंड में मार दिया मोलमैन को यार। मोलमैन ने इस बार प्यूरिफाई किया ही नहीं, इसका मतलब।
ओके ओके और वैसे भी वो हेल्थ से जीत गया यार। चलो मज़ा आया यार इसमें मतलब राउंड थ्री तक खींच के लेके गया मैं इसको। मज़ा आया ये मैच खेलने में। मैच हम हार चुके हैं, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम मज़ा बहुत आता है BATTLEGROUND को खेलने में। तो गाइज़ I hope आप लोगों को वो बंदा PLATINUM1 पे जा चुका है। तो गाइज़ I hope आप लोगों को पसंद आया होगा और मिलता हूँ जल्दी, तब तक के लिए बाय बाय।